देश में पेलगाम है पेट्रोल डीजल के दाम, पेट्रोल के दामों में 28 पैसे प्रती लीटर की बढ़ात्री, जबकि डीजल के दामों में 27 पैसे प्रती लीटर की बढ़ात्री दिल्ली में पेट्रोल की कीमत 93 रुपए 31 पैसे जबकि मुंबई में पेट्रोल की कीमत 100 के पार चिन्नाई में 95 रुपए प्रती लीटर पेट्रोल डीजर की बड़ती कीमतों पर राहूल गांधी का तंज ट्वीट कर कहा महंगाई में मोधी सरकार का विकार स्वी देखने को मिलेगा बड़ती महंगाई के खिलाब सौड़क पर उत्री कॉंग्रेस दिल्ली में कॉंग्रेस कारेकरपाओं का जम कर प्रदर्शा लगातार घट रहे हैं कोरोना की मामने 61 दिन बाद सबसे कम मामने एक दिन में 1,336 मामने आये साम 24 गंटे में 2427 मरेजों की मौत 1,444 मरेजों की दिस्चार एक्टिव केस 14,1,000 से अरी 552 हेल्थ केर वरकरस पर दोनों वैक्सिन को लेकर की गई इस्टड़ी स्टड़ी में दोनों वैक्सिन को बतायागए प्रभावी वैक्सिन का इम्मून रिस्पांस भी रहा बहता दिल्ली के को वैक्सिन की दूसरी रोज का इंदजार खत्म हो चुका है अज एकत्तर सरकारी वैक्सिनेशन सेंटर्स पर कोवैक्सिन की दूसरी डोस लगाई जा रहे है। और इवन के आधा पर खुले बाजार, मॉल और शॉपिंग कॉंप्लेक्स, मोहली की सभी दुकानों को भी खुल लिकी जासा दिली में 50 पिसदी शम्ता के साथ पट्री पर लोटी मेट्रो, 5 से 15 मिनट के अंतराल में चल रही है मेट्रो अनोक होते ही दिली के आनंत बिहार, बस टेशन पर लोगों की भारी भीट, दिली में कामकाज की तलाश में लौट रहे हैं प्रवासी मश्चुप आनंत बिहार में भी लगा ट्राफिक जाम, सड़कों पर दिखी गाड़ीयों की लंबी कतार डिली के अंडॉक होते ही सड़कों पर लगा ट्राफिंग जाम, आईट्यू के पास रेंग की दिखी, गाड़ियां भारी संख्या में लोग सड़कों पर मिकले डिली में आज से सर्कारी दफ्तर भी खुले, पचास पीसिदी शम्ता की साथ दफ्तरों में भी काम करने की इजासत डिली में फिलाल जिम, स्पा, सलून नहीं खुलेंगे, बाबा शॉप, ब्यूट्री पालर, सुमिविंग फूल खुलने की भी इजासत नहीं डिली में एडिक्रिशनल और कोचिंग इंस्टिटूट फिलाल बंद करती गए है, सिनिमा और थेटर, रेस्टूनेंट और बार खुलने की भी जासत नहीं युवी की चार जिलों को छोड़कर पूरा प्रदेश कोरोना कर्फियों मुक्त, दिली से सटे नोईडा में भी कोरोना कर्फियों हटाया गया महराश में आजसे लॉक्टाउन में धीर, जिन शेहरों में पॉजिटिविटी रेट पांस पीसिदी से कम, वहीं पूरे तरीके से अनलॉक किये जाएंगे मुंबई में आसे बस सिवा, फिर से शिरू सीटों से ज़ादा यात्रियों की इजाज़त नहीं, यात्रा के दौरान मास्क पहनना होगा ज़रूरी मुंबई की बांदरा में चार मंजिला, बिल्डिंग का कुछ हिस्सा गिरा, हाथसे में एक शक्स की मौत, पांच लोग खाए पागिस्ता में दो ट्रेनों की टटकर से बड़ा हाथसे में 25 लोगों की मौत, जबकि 50 से ज़ादा लोग खाए मिलत एक्स्प्रिस और सरसयद एक्स्प्रिस की बीच टकर हुई ये हाथसल सुभा के समय डाहर की रेलवे स्टेशन के पास गुआ पाकिस्तान के कराची में रवीबार्त को हुए दंगे सैक्लो प्रदशन कारियों ने कराची हाउसिंग सुसाईटी में कई दुकानों और गारियों में आग लगा दी पाकिस्तान के बलुचिस्तान में हिंदू वेपारियों और दुकानदारों को मिल रही है जान से मारने की धंकिया वेपारी अशुक्क कुमार को अध्यात लोगों ने उतारा मौत केखा दिखा परुजिस्तान के बाजारों में हिंदू महिलाओं के बाजार में घुणने पर पावंदी कटरपन्थियों ने साइन बोट और पोस्ट लगा कर फ्रताब ने दी पर्शुम बंगाल के नौर्थ परगरा में बीज़पी सांसत अर्जुन सिंग के घर के बाहर फेका गया बम अमले में दो लोग खायल हुए टीमसी के गुंटों पर हमले का आरोप पूरी घटना से सिटी बी में कैद लाठी डंडों से की गई तोड़फो महबुबा ने का सरकार को प्रदेश के युवाओं के भविश्य की चिंता नहीं जो नहीं ली जाती जम्मू कश्मीर के लोगों की राए मत्यप्रदेश के धार में तेल से भरा टैंकर पलटा टैंकर की चप्रेट में आए तीन दुकाने तेल लूटने वालों का उमड़ा हो जो जिल्मेबंद माकिय मुक्तार अंसारी की बढ़ी मुश्किले परजी नाम पते पर आम्स लाइसेंस की पहरवी मावले में आज प्रियाक राज की MP MLA कोर्ट में सुनवाई होगी राइपूर हमस में आज से OPD सेवा शुरू जाज के लिए आने वालों के लिए आनलाइन रेजिस्टेशन जरूरी मरीजों के साथ किवथ एक ही परिजन को आने की जाज़ए सब्सगर में ब्लाक फंदिस के अब तक सामने आये 269 केस सुर्धा की गई जान राज़धानी राइपूर में मिले 48 नई मरीज